Hello students, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम रिमेनिंग क्वेश्चन करेंगे एक्सरसाइज 4.2 के, जिससे पहली वाली वीडियो थी उसमें हमने क्वेश्चन आठ क्वेश्चन तक कर लेते, उसके एट क्वेश्चन कर लेते। अगर आपको उसमें कुछ डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। तो हम शुरू करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ करते हैं। सबसे पहला स्टेप क्या था हमारा, d by d y by d x को हम डी पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, डी की क्यूब माइनस सिक्स डी का square plus eleven d minus six y is equals to e raise to power two x. ये कौन सी फॉर्म थी, सिंबॉलिक फॉर्म। ये थी सिंबॉलिक फॉर्म। हम एक्सोलरी फॉर्म में चेंज करेंगे, एक्सोलरी इक्वेशन बनाएंगे तो हमारे पास आ जाएगा डी की क्यूब माइनस सिक्स डी की square plus eleven d minus six is equals to zero. इसको हम हिट एंड ट्रायल मेथड से करेंगे तो हम पुट करेंगे d is equals to one, d को हम वन पुट करेंगे, ठीक है, तो हमारे पास आ जाएगा one minus six plus eleven minus six is equals to zero. तो देखो ये क्या आ रहा है, सेम आ रहा है इलेवन और वन ट्वेल्व और माइनस सिक्स और माइनस ट्वेल्व, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे हम लिखेंगे d is equals to one is one of the root, one of the root किसका, इक्वेशन फर्स्ट का। इक्वेशन फर्स्ट कौन सी है, इसका ये क्या है, एक रूट है, तो हम इसको सोल्व करेंगे one minus six eleven and minus six. यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा वन, यहाँ पे आ जाएगा वन, यहाँ पे आ जाएगा माइनस फाइव, यहाँ पे आ जाएगा सिक्स, सिक्स वन जा सिक्स जीरो। इससे क्या प्रूफ होता है, जीरो आ गया कि जो हमने रूट लिया है वो क्या हमारा सही है। तो डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, डी का square minus five d plus six is equals to zero. इसको जब हम सोल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा d square minus three d minus two d plus six is equals to zero. D की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास थ्री एंड टू, ठीक है, डी की वैल्यू आ जाएगी थ्री एंड टू। और जो हमने हिट एंड ट्रायल मेथड से किया था तब वन वैल्यू हो रही थी, तो हमारे पास कितनी वैल्यू आ गई डी की, तीन वैल्यू आ गई, ठीक है। हम क्या निकालेंगे, हम कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन, हमारा कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगा, c one e raise to power x plus c two e raise to power two x plus c three e raise to power three x, ठीक है। कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन निकालना आपको आता ही, आपको समझ आ गया होगा। अब हम क्या करते हैं, पर्टिकुलर इंटीग्रल निकालते हैं। हमारा पर्टिकुलर इंटीग्रल क्या आ जाएगा, वन अपॉन में डी की cube minus six d square plus eleven d minus six, और हमारी एक्स की वैल्यू क्या है, e raise to power two x. D की जगह हम क्या पुट करेंगे, टू पुट करेंगे, तो वन अपॉन में यहाँ पे आ जाएगा एट, यहाँ पे आएगा minus twenty four plus eleven minus six, ठीक है। अब इसको सोल्व करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, हमारा केस ऑफ फेलियर आता है, ठीक है। हमारे पास क्या आ जाता है, हमारा case of failure, case of failure आता है हमारे पास, ठीक है। आप इसको देखो करके देखिए, हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारा केस ऑफ फेलियर आएगा, ठीक है।
भाई इस ग्यारह की मल्टीप्लाई और करनी है यहाँ पे टू से। इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू आ जाएगा। ठीक है, अब हमारा क्या आ रहा है? केस ऑफ़ फेलियर आ रहा है। ठीक है, इसके बाद में हम क्या कैसे सोल्व करेंगे? ऊपर एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, इसका डेरिवेटिव करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? एक्स से मल्टीप्लाई करें और इससे करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा थ्री डी का square minus twelve d plus eleven. ठीक है तो इसको करते हैं x e raise to power two x upon में। इसको अब सोल्व करें, इसकी जगह हम क्या रखेंगे? टू रखेंगे तो टू टू ज़ा फोर थ्री ज़ा कितना आ जाएगा? Twelve minus twenty two plus eleven आ जाएगा हमारे पास यहाँ पे। तो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा x e raise to power two x और अपॉन में क्या आ जाएगा? प्लस वन आ जाएगा हमारे पास because ये इलेवन एंड ट्वेल्व कितना हो जाएगा? ट्वेंटी थ्री हो जाएगा तो हमारे पास जो हमारा कंप्लीट सॉल्यूशन हो जाएगा कंप्लीट सॉल्यूशन क्या होता है? C A plus P I होता है ना कंप्लीट सॉल्यूशन तो हमारे पास क्या आ जाएगा? C one e raise to power x plus c two e raise to power two x plus c three e raise to power three x plus x e raise to power two x. ठीक है, हमारे पास ये हमारा कंप्लीट सॉल्यूशन आ जाता है। आप क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेंथ हमें दे रखा है, ये हमारी सिंबॉलिक फॉर्म हो जाएगी, एक्सोलरी इक्वेशन हो जाएगी। ठीक है, अब इसको हम सोल्व करेंगे कैसे, हिट एंड ट्रायल मेथड से सोल्व करते हैं। हमने पुट किया डी इक्वल्स टू वन, डी को वन पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाए यहाँ पे one minus two minus five plus six is equals to zero, five two seven six one seven, तो डी वन क्या हो जाएगा, रूट आ जाएगा इसका। तो हम सोल्व करते हैं इसको, सोल्व कैसे करेंगे, यहाँ पे one minus two minus five and six, ठीक है, तो वन यहाँ पे आ जाएगा वन, यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन, then यहाँ पे माइनस वन माइनस सिक्स और माइनस सिक्स जीरो। इसका मतलब क्या है, हमने जो हमारा रूट आया वो क्या है, बिल्कुल सही है। तो इसको सोल्व करेंगे d square minus one d minus six is equals to zero, इसको सोल्व करते हैं तो d square minus three d minus two d minus six is equals to zero, d d minus three minus two d minus three is equals to zero. D की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से टू एंड थ्री, और पहला जो क्वेश्चन किया था उसमें हमारे पास क्या आ रहा था, वन आ रहा था, मतलब जो हमने ये सोल्व किया था। ठीक है, तो इसका भी क्या बनेगा, सी एफ, जो हमारे इसका कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन बनेगा वो भी क्या बनेगा, c one e x plus c two e raise to power two x plus c three e raise to power three x. ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। हम क्या निकालेंगे अब इसका पर्टिकुलर इंटीग्रल, वन अपॉन में पर्टिकुलर इंटीग्रल क्या होगा, डी की क्यूब माइनस टू डी का square minus five d plus six e raise to power three x. ठीक है, अब क्या करेंगे, डी की जगह हम क्या पुट करेंगे, थ्री पुट करेंगे। ओके, then three put करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा थ्री थ्री नाइन ट्वेंटी सेवन आएगा, यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे हमारे पास आएगा एटीन, यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास फिफ्टीन, यहाँ पे आ जाएगा प्लस सिक्स। ठीक है, तो यहाँ पे क्या बन रहा है, thirty three and thirty three बन रहा है, वन अपॉन में thirty three minus thirty three, ये भी क्या आ रहा है भाई? Case of failure case of failure के लिए आपको सोल्व करना आ ही गया होगा अब तक। क्या करेंगे? हम एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे और इसका क्या करेंगे? डिफ्रेंशिएट कर देंगे with respect to capital D x as it is रखेंगे, यहाँ पे आएगा थ्री डी का square minus four d minus five e raise to power three x is equals to x e raise to power three x और हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा? Twenty seven minus twelve minus five that is x e raise to power three x upon में twenty seven minus seventeen that is x e raise to power three x upon में टेन ठीक है तो ये हमारा पर्टिकुलर इंटीग्रल आता है तो हमारा कंप्लीट सॉल्यूशन क्या आएगा? C F plus P I आ जाएगा। क्या लिखोगे आप? C one e raise to power x plus c two e raise to power two x plus c three e raise to power three x plus x e raise to power three x by ten ठीक है? क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, ध्यान से समझिएगा इसको। सिंपली क्या किया इसमें d square plus one y equals to zero auxiliary equation बनाई, इसको सोल्व करेंगे। D square plus one equals to zero d की वैल्यू क्या आएगी? Plus minus under root one under root one क्या होता है? माइनस में आयोटा होता है। तो डी की वैल्यू प्लस माइनस आयोटा आ जाएगी। ठीक है तो ये हमारे पास किसकी वैल्यू होती है? आयोटा बीटा की वैल्यू हो जाती है। जो अल्फ़ा होगा हमारे पास क्या हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। तो इसका सी एफ़ क्या आएगा? E raise to power zero x c one cos x plus c two sine x ठीक है, हमने जो नेक्स्ट क्वेश्चन किए है मतलब जो इससे पहले वाले क्वेश्चन किए थे सारे, उसमें आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। पर्टिकुलर इंटीग्रल निकालेंगे वन अपॉन में d square plus one cosecant x निकालेंगे। ठीक है, इसको हम क्या लिख सकते हैं? डी स्क्वायर माइनस ठीक है तो हम इसको लिख सकते हैं डी स्क्वायर माइनस आयोटा का स्क्वायर because iota क्या होता है? माइनस वन होता है तो बाहर निकालेंगे इसको तो क्या हो जाएगा? आयोटा का स्क्वायर माइनस वन होता है तो प्लस वन ही आ जाएगा। ठीक है, इसको सोल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा? D plus iota d minus iota cosecant x साथ में चलेगा। ठीक है, देखो, इस टर्म को ना हमारे पास इसको सोल्व करने के बाद कुछ फॉर्मूला आएगा। मतलब कुछ टर्म आएगी जिसको आप एज it is use कर सकते हो बट अभी मैं आपको सोल्व करके दिखाती हूँ। देखो, हम क्या करेंगे, इसमें पार्शियली फ्रैक्शन यूज़ करेंगे। ए डी प्लस आयोटा और बी डी माइनस आयोटा इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ। नीचे से आपस में कट जाएँगे, देखो ये डी स्क्वायर से ये कट जाएगा आपस में। ठीक है तो हम इसको सोल्व करेंगे। देखो, इससे इसको कैंसिल कर दिया तो हमारे पास ये बच गया। अब डी को क्या करते हैं? Plus iota minus iota put करते हैं। One is to minus iota put करेंगे तो हमारे पास ए की वैल्यू क्या आ रही है? वन अपॉन में माइनस टू आयोटा बी की कर d equals to iota put करें तो बी की वैल्यू आ रही है यहाँ पे। ठीक है, ये वैल्यूज़ आ रही है। तो हमें क्या मिल रहा है? हमारे पास मिल रहा है वन अपॉन में minus two iota d plus iota और बी वन अपॉन में two iota d minus iota cosecant x. ये ए की वैल्यू है और ये किसकी वैल्यू आ रही है? बी की वैल्यू आ रही है। हम क्या करेंगे? अगले क्वेश्चंस में हम क्या करेंगे? वन अपॉन में two iota as it is लिख देंगे और कर देंगे वन अपॉन में d minus iota minus one upon में डी प्लस आयोटा और उसके साथ कुछ भी एक्स होंगे उसको एज it is लिख देंगे। ठीक है, ये बात तो आपको क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम इसको डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं। हमने क्या क्या कोसिकेंट एक्स के दोनों में अंदर मल्टीप्लाई कर दी। ठीक है तो हमारे पास कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे? E raise to power alpha x Integration e raise to power minus alpha x dot में एक्स डॉट डी एक्स ठीक है, इस फॉर्मूले को हम कभी भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है? तो इसको हम अप्लाई करेंगे यहाँ पे, देखो इसमें अप्लाई करेंगे, यहाँ पे देखो ये कैसे अप्लाई होगा, यहाँ पे लिखना पड़ेगा वन अपॉन में डी माइनस यहाँ पे आयोटा और यहाँ पे आएगा एक्स ठीक है, तो अब अप्लाई होता है ना तो देखो यहाँ पे यहाँ पे क्या आ जाएगा, डी अपॉन में आयोटा माइनस में है यहाँ पे, तो माइनस क्या आ जाएगा, आयोटा एक्स आ जाएगा, because यहाँ पे वन है। ठीक है, अं-, अंदर करेंगे तो e raise to power minus iota x और कोसिकेंट एक्स एक्स हो गया as it is dot d x आ जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे करेंगे तो minus as it is e raise to power, देखो यहाँ पे प्लस है बट फॉर्मूले में क्या है, माइनस है फॉर्मूले में, तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा, बाहर और अंदर हो जाएगा minus minus plus cosecant x. ठीक है, यूलर्स थ्योरम क्या बोलती है कि e raise to power plus minus iota theta, मतलब प्लस में है तो यहाँ पे cos theta plus iota sine theta आएगा, माइनस है तो cos, cos theta minus sine theta आ जाएगा। ठीक है, इस फॉर्मूले को अगर हम यूज करते हैं, मतलब इसकी अगर हम वैल्यू रखते हैं, इसको तो एज it is रख दिया और यहाँ पे हम अगर पुट करते हैं इसको, ठीक है, यहाँ पे पुट करेंगे, इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ये क्या होता है वन अपॉन में साइन थीटा हो जाएगा ये। ठीक है, तो यहाँ पे कोस थीटा और प्लस साइन थीटा आ जाएगा, तो हमारे पास क्या बन जाएगा, यहाँ पे कोट बन जाएगा, यहाँ पे कोट प्लस आयोटा बन जाएगा। ठीक है, या हम उसको दूसरे तरीके से सोल्व कर सकते हैं, अगर आपको इसकी वैल्यू नहीं पता है तो साइन एक्स को टी पुट कर देंगे, कोसिकेंट डी एक्स को डी टी पुट कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ हमारे पास आएगा E I x D T T, यहाँ पे वन अपॉन में टू आयोटा साथ साथ चल रहा है। ठीक है, माइनस में iota d x minus e raise to power minus iota x d t by t plus iota d x आ जाएगा। ठीक है, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, लॉग टी, टी की वैल्यू क्या रखेंगे, साइन एक्स रखेंगे, दोनों वैल्यू सेम सेम चलेंगी, एक जैसे चलेंगे, बस यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे प्लस आ जाएगा। ओके, then again करते हैं हम आगे, देखिए आप लोग, देखिए हमारे पास ये आ गया वन अपॉन में two iota E I x log sine x minus this and this. ठीक है, अब हम क्या करते हैं, कॉमन फाइंड आउट करते हैं, हम कॉमन निकालते हैं तो क्या आता है इसमें से, देखो e iota x minus e minus iota x, ये कॉमन आ रहा है किसमें से, इन दोनों टर्म में से इसको कॉमन ले लिया और आयोटा, आयोटा एक्स इन दोनों टर्म में से कॉमन ले लिया और माइनस भी कॉमन ले लिया। ठीक है, तो हमारे पास फॉर्मूला होता है sine x E x minus e raise to power minus x by two cos x E x plus, ये दोनों फॉर्मूले आपको ढंग से याद रखने हैं because ऑलमोस्ट क्वेश्चंस में फॉर्मूले यूज हो रहे हैं। तो इसकी जगह हम ये वैल्यू रखेंगे, इसकी जगह ये हमने टू टू से मल्टीप्लाई कर दिया दोनों साइड। ठीक है, तो हमारे पास मिलेगा वन अपॉन में two iota, two iota as it is, ये एज it is, इसकी जगह रख दिया साइन एक्स और इसकी जगह रख दिया कोस एक्स। ठीक है, इसको हमने कॉमन लिया तो ये कट जाएगा, तो हमारे पास बच जाएगा log sine x sine x minus x cos x. ठीक है, log sine x sine x minus cos x, तो कंप्लीट सॉल्यूशन हमारे पास ये आ जाता है। ठीक है, आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, अगर फिर भी आपको कुछ डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैं आपको ट्वेल्थ क्वेश्चन और फोर्टीन क्वेश्चन और करवाऊँगी। थर्टीन क्वेश्चन रहता है बस इस एक्सरसाइज का, सिर्फ थर्टीन क्वेश्चन छुड़वा रही हूँ मैं, ठीक है। अगर उसमें भी कुछ डाउट हो तो आप पूछ लेना, वरना वो क्वेश्चन आप खुद करके देखना। इसको सोल्व करेंगे, हमारे पास सी एफ आपको निकालना आ गया, सी एफ की वैल्यू ये आएगी, ठीक है। पर्टिकुलर इंटीग्रल देखिए, डी स्क्वायर आयोटा की जगह ऐसे सोल्व कर देंगे साइन, सीकेंट एक्स, ठीक है। जो इलेवेंथ क्वेश्चन थे उसके जैसा ये ऑलमोस्ट, बस यहाँ पे चेंजेस है। देखो सीकेंट एक्स सीकेंट एक्स आ गया यहाँ पे, इसमें भी यूलर थ्योरम लगाई तो हमारे पास cos x plus minus theta sine theta आ गया, ठीक है। यहाँ पे हम इसको सोल्व करेंगे, ठीक है। सब कुछ सोल्व करने के बाद में आप यहाँ पे देखो, बस इस स्टेप में थोड़ी कंफ्यूजन हो सकती है। यहाँ पे हमारे पास वन अपॉन में टू आयोटा कॉमन आएगा, आपको पता है, e raise to power iota x आएगा, d x minus tan x, ये, ये हमारे पास टर्म आ जाएगी, ठीक है। जो इससे पहला क्वेश्चन तो सेम एज इट इज, बिल्कुल वैसे का वैसा ही है, ठीक है। अब इसमें भी क्या करेंगे, यहाँ पे एक्स आ जाएगा, यहाँ पर लॉग कोस एक्स आ जाएगा, इसमें एज इट इज ये टू आयोटा था ना, दोनों जगह प्लस कर दिया, यहाँ पे एक्स आएगा minus iota log cos x आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, एक्स कॉमन ले लेंगे यहाँ से और यहाँ से, तो हमारे पास क्या बच जाएगा, e iota x minus e minus iota x plus में वन बाय टू। यहाँ से क्या कर दिया हमने, लॉग कोस एक्स ले दिया कॉमन में, और हमारे पास क्या बच जाएगा यहाँ पे, e raise to by iota x plus e raise to power minus iota x, ठीक है। अब देखो हमारे पास फॉर्मूला था, हमारे पास क्या फॉर्मूला था, टू आयोटा को अंदर लेके गए, यहाँ पे भी अंदर लेके गए, तो ये वैल्यू तो होती है साइन एक्स की, देखो ये वाली वैल्यू किसकी होती है साइन एक्स की, और ये वैल्यू होती है किसकी, कोस एक्स की, ठीक है। यहाँ पे कोस एक्स लिखना था भाई, बाय मिस्टेक लिख दिया, ठीक है। E raise to by iota x minus e raise to by minus iota x upon में टू आयोटा, ठीक है। ये आयोटा वैसे जरूरी नहीं था, तो मतलब ये क्या है, वैल्यू हो जाएगी इसके साथ, ठीक है। तो अब देखिए आप लोग क्या आएगा यहाँ पे, यहाँ पे आंसर आ जाएगा हमारे पास एक्स, यहाँ पे इसकी वैल्यू रख देंगे sine x plus log cos x as it is, यहाँ पे भी कोस एक्स आ गया, तो हमारा कंप्लीट जो सोल्यूशन आएगा वो आएगा c one cos x plus c two sine x plus x sine x plus cos x log cos x cos x, ठीक है। मतलब आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा, इसके सारे स्टेप्स इलेवंथ क्वेश्चन की तरह है। अगर आप मुझे बोलोगे तो मैं आपको इसकी पीडीएफ भी सेंड कर दूँगी। हम हमारा लास्ट क्वेश्चन करते हैं भाई, लास्ट क्वेश्चन देखिए, एक्सिलरी इक्वेशन लिखेंगे, सी एफ आपको निकालना आ ही गया है, इसको सोल्व करेंगे सिंपली, डी की वैल्यू आ जाएगी वन एंड टू, ठीक है। सी एफ आएगा c one e raise to power x plus c two e raise to power two x. Then P I निकाल लेंगे, इसको फंक्शन को एज इट इज रखेंगे, एक्स एज इट इज रखेंगे, इसको सोल्व करेंगे d minus two d minus one ये आ जाएगा, ठीक है। देखो हमारे पास फॉर्मूला होता है ये वाला, इस फॉर्मूले को हम कहीं भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो हम इसमें क्या करते हैं, डी माइनस टू को तो बाहर रख लेते हैं और इसके साथ इसका फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे e raise to power x as it is, e raise to power minus x cos e x dot d x, ठीक है। अब इसको सोल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, e raise to power minus x को जेड पुट कर लिया, इसको सोल्व करेंगे तो minus e raise to power minus x d x equals to z आ गया, यहाँ पे लिख दिया, यहाँ पे आएगा जेड, जेड की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, यहाँ पे हमने रख दिया साइन जेड आ गया, ठीक है, बाहर कोस का करेंगे तो साइन जेड आ जाएगा, तो साइन जेड की वैल्यू रख देंगे e raise to power minus x, ठीक है, ये सिंपली चल रहा है। अब ये क्या करेंगे, इस कंप्लीट को हम मान लेंगे एक्स, इसको इसके साथ सोल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा वन अपॉन में d minus two minus e raise to power x sine e x. इसमें फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, ठीक है, ये सिंपली फॉर्मूला अप्लाई किया, ये अंदर जाएगा तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, माइनस एक्स बच जाएगा, sine e raise to power minus x as it is, d x as it is आ जाएगा, ठीक है। E raise to power two x, इसमें फिर इसको जेड पुट करेंगे, ठीक है, यहाँ पे हमारे पास इंटीग्रेशन चल रहा था, ओके, इंटीग्रेशन चल रहा था, हमने फिर जेड पुट किया तो इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास कोस टी आ जाएगा, टी की value cos e raise to power minus x, तो हमारा कंप्लीट सोल्यूशन बनता है c one e x plus c two e raise to power two x plus e raise to power two x dot cos e raise to power minus x. तो हमारी एक्सरसाइज 4.2 कंप्लीट हो जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि आपको वीडियो समझ आई या नहीं आई। अगर आपको पीडीएफ चाहिए हो तो आप मेरे को बोल देना, मैं आपको पीडीएफ टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगी। Thanks for watching.